नमस्कार, इन खबर में आपका स्वागत है। देश में घातक कोरोना का कहर जारी है। पिछले 24 घंटे में कुल 60 कोरोना संक्रमितों ने दम तोड़ा है और इस तरीके से यदि संक्रमितों की बात करें तो संख्या लगभग तीस हज़ार, उनतीस हज़ार चार सौ इक्यावन पहुँच गई है, जबकि रिकवर्ड लोगों की संख्या इकहत्तर सौ सैंतीस है और टोटल मरने वालों की संख्या नौ सौ उनतालीस हो गई है। लेकिन सबसे ज़्यादा तबाही महाराष्ट्र और गुजरात में मची हुई है। महाराष्ट्र में पिछले 24 घंटों में 522 नए मामले आए हैं और 27 लोगों की मौत हुई है, जबकि गुजरात में कोरोना से जो है दो सौ सैंतालीस पॉजिटिव केस मिले हैं पिछले 24 घंटे में और 11 लोगों की जान गई है। अब सबसे बड़ी बात यह है कि आखिरकार महाराष्ट्र और गुजरात में ही सबसे ज़्यादा तबाही क्यों? तो आप पाएंगे कि भारत में जितनी भी संख्या है उसमें से इकतालीस फीसदी जो केसेज हैं वो महाराष्ट्र और गुजरात के हैं और दोनों ये संख्या मिलाकर बैठती है ग्यारह हज़ार तीन सौ उनहत्तर। ये सबसे ज़्यादा चिंता की बात है कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। हम आपको बता रहे हैं कि आखिर ऐसा क्यों हो रहा है। तो जो इसका डीएनए डिकोड किया गया है महाराष्ट्र और गुजरात में, गुजरात बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर ने जो डिकोड किया है, इसमें पाया है कि गुजरात में कोरोना का जो वायरस है वो कोरोना का सबसे खतरनाक वायरस यानी कि एल टाइप स्ट्रेन है। स्ट्रेन क्या है, कैसे ये म्यूटेट करता है, ये सब हम आपको बताएंगे। आ, तो बायोटेक्नोलॉजी रिसर्च सेंटर के डायरेक्टर सीजी जोशी का दावा है कि जिस भी देश में मृत्यु की दर ज़्यादा है वहाँ पे एल टाइप स्ट्रेन वाले वायरस ही मिले हैं और ये वायरस एस टाइप स्ट्रेन से ज़्यादा खतरनाक है, इसलिए यहाँ संक्रमितों की संख्या बढ़ रही है। वहीं महाराष्ट्र में भी कोरोना वायरस के एल टाइप स्ट्रेन की पुष्टि हुई है, लिहाजा वहाँ भी संख्या लगातार बढ़ती जा रही है। अब आपको याद दिलाएं कि विश्व में सबसे ज़्यादा यदि कहीं तबाही मची है तो वो है अमेरिका, और अमेरिका में सबसे ज़्यादा तबाही मची है तो वो है न्यूयॉर्क। अब आप पाएंगे कि एक अकेले अमेरिका के अलग-अलग शहरों में अलग-अलग जगहों का अलग-अलग काइंड्स के जो है कोरोना वायरस सक्रिय हुआ, उसका स्ट्रेन। तो ये जो आया था न्यूयॉर्क में उसका स्ट्रेन, वो इंग्लैंड से आया था, यूरोप से आया था और अमेरिका ध्यान केंद्रित कर रहा था चाइना पे। ठीक इसी तरीके से भारत में भी अलग-अलग जगहों पे अलग-अलग स्ट्रेन एक्टिव है। तो कहा यह जा रहा है कि महाराष्ट्र और गुजरात में जो स्ट्रेन एक्टिव है एल टाइप, वो सबसे ज़्यादा खतरनाक है और यही वजह है कि वहाँ पे कैजुअल्टी ज़्यादा हो रही है, ज़्यादा लोग प्रभावित हो रहे हैं। आपने एक रिपोर्ट और पढ़ी और सुनी होगी कि भारत में जो है कोरोना का जो उतना इफेक्ट इसलिए नहीं हो रहा है क्योंकि यहाँ पे उसका माइल्ड प्रभाव है, बट माइल्ड प्रभाव होते हुए भी इन दोनों राज्यों में एल टाइप जो स्ट्रेन है वो एक्टिव हो गया है और यही सबसे ज़्यादा चिंता की बात है। जैसा कि पहले आपसे जिक्र किया कि जो कोरोना वायरस है ये म्यूटेट होता है, आ, अपना स्वरूप बदलता है। तो जैसे ही स्वरूप बदलता है तो इसके तीन टाइप होते हैं, ए बी सी।
जो पूरी दुनिया में एक्टिव है। उसमें से क्या है कि इसने इसके लगभग 30 स्ट्रेन आए हैं निकल करके। जैसे जैसे ये आगे बढ़ रहा है, तबाही मचा रहा है, वैसे वैसे इसके स्ट्रेन के बारे में स्टडी भी होती चली जा रही है। तो ये एल टाइप जो स्ट्रेन है वो सबसे ज़्यादा खतरनाक है, यानी कोरोना एक, उसके स्ट्रेन अनेक, उस और उसी स्ट्रेन से उसका स्वरूप बनता है। इस तरीके से उसका स्वरूप बदलता जा रहा है, यानी कि ये बहुरूपिया है। तो बहुरूपिया कोरोना से निपटने के लिए हमें चाक चौबंद व्यवस्था करनी होगी और अलर्ट रहना होगा कि कहाँ किस टाइप का स्ट्रेन एक्टिव है। तो आप ऐसी खबरों के लिए देखते रहिए हमारा digital channel InKhabar. Thank you.
InKhabar channel को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना ना भूलें।